हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ममता और आज मैं आपको बताऊंगी कि नारियल के लड्डू कैसे बनाए जाते हैं और आप देख भी सकते हैं कितने मुलायम, कितने बढ़िया हमारे लड्डू बन के तैयार हैं। तो चलिए देर किस बात की बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया, उसमें मैं डाल दूँगी ये दो चम्मच देसी घी। मैंने छोटी चम्मच से डाला, आप एक चम्मच बड़ी चम्मच से देसी घी डाल सकते हैं। और जैसे ही घी हमारा हल्का सा मेल्ट होगा, हम इसमें डाल देंगे ये एक कप दूध। यहाँ पे मैंने फुल क्रीम दूध लिया, अगर आपके पास टोंड है तो आप टोंड से भी इस लड्डू को बना सकते हैं। एकदम बढ़िया हमारे लड्डू बन के तैयार होंगे। और जैसे ही हल्का सा हमारे दूध में उबाल आएगा, हम इसमें डाल देंगे चीनी। मीठा आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर जिस नाप से मैं आज आपको बनाना बता रही हूँ उस नाप से अगर बनाएंगे तो एकदम परफेक्ट हमारा मीठा लड्डू में रहेगा। तो यहाँ पे मैंने एक कप दूध लिया था और आधा कप मैंने इसमें चीनी डाली है। चीनी को अच्छे से हम दूध में मेल्ट कर लेंगे। इसको चलाते हुए अच्छे से हमें मेल्ट कर लेना और एक से दो मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा टाइम हमारा इस चीनी को घुलने में नहीं लगेगा। और जैसे ही दूध में उबाल आएगा हमारी चीनी घुल के एकदम तैयार होगी। आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया से दूध में उबाल आ चुका है और हमारी ये चीनी एकदम से दूध में अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। जैसे ही हमारी चीनी मेल्ट होगी, हमें एक से दो मिनट और इसको दूध को अच्छे से पकाएंगे। अब मैं डाल दूँगी इसमें ये एक कप मिल्क पाउडर। और जब हम इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे, गैस की आंच को हम बिल्कुल धीमा कर देंगे। अगर तेज़ आंच पे हम दूध में मिल्क पाउडर मिलाएंगे तो उसमें हल्की सी गुड़ी पड़ने के चांस रहते हैं। तो इसलिए जैसे ही हम इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे, गैस की आंच को बिल्कुल कम कर देंगे और बिल्कुल चलाते हुए अच्छे से इसमें बढ़िया से हमें इस दूध में मिला लेना, एकदम गुड़ी नहीं पड़नी चाहिए हमारे इस दूध में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी बनी हुई रेसिपी अच्छी लगती है और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वीडियो अच्छी लगती है, रेसिपी अच्छी लगती है तो उस पर कमेंट करना और लाइक शेयर करना भी ना भूलें। और ये देखिए अच्छे से मैंने सारे मिल्क पाउडर को अच्छे से दूध में मिला लिया, एकदम इसमें एक भी गुड़ी नहीं है। बढ़िया से मिला लेना हमें और अच्छे से ये मिल भी जाता है। पर गैस की आंच को बिल्कुल हम इस टाइम पे बिल्कुल धीमा रखेंगे और जैसे ही ये मिल जाएगा फिर हम उसके बाद में हल्की सी आंच को हम तेज़ कर देंगे। और जैसे ही हमने अच्छे से मिला लिया उसके बाद में मैं डाल दूँगी इसमें ये दो कप गोले का बुरादा। गोले का बुरादा मार्केट में बड़े आराम से मिल जाता है, किसी भी ग्रोसरी शॉप पे आराम से आपको मिल जाएगा। और गैस की आंच को हल्का मीडियम ही हमने इस टाइम पे रखा है और सारे दूध में हम इस गोले के बुरादे को अच्छे से मिला लेंगे। और बिल्कुल इसका इस टाइम पे ऐसा टेक्सचर हो जाएगा जैसे हमने इसमें मावा डाला है, क्योंकि मिल्क पाउडर डालने से बिल्कुल मावे जैसा ही स्वाद आता है। और इसे बिल्कुल हम अच्छे से मिला लेंगे एकदम, जैसा ही हम इसमें ये गोले का बुरादा डालेंगे वो एकदम से सारे दूध को सोख लेगा। और आप देख भी सकते हैं गोले के बुरादे ने हमारे इसे पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है, लगभग एकदम से ये तैयार है। इसे ज़्यादा बनाने में टाइम नहीं लगता, इन लड्डुओं को एकदम मिनटों में बनने वाले लड्डू हैं और खाने में इतने बढ़िया लगते हैं। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। और अब तो नवरात्रे आ रहे हैं तो इस टाइम पे तो आप इसे एक बार बना के रख लें। और इस टाइम पे मैं डाल दूँगी इसमें ये एक चम्मच देसी घी। इस टाइम पे घी डालने में जो इसका एकदम बढ़िया से स्वाद आता है, एकदम बढ़िया सी खुशबू आती है इसमें। तो एक चम्मच घी इस टाइम पे आप ज़रूर डालें।
और ये देखिए, जब तक हमें इसे पकाना, जब तक ये बिल्कुल हमारा एकदम जैसे मैदा होती है, एकदम डो बन के तैयार होता है, इस तरह से ना हो जाए, बिल्कुल पैन को इसने छोड़ना शुरू कर दिया है। लगभग हमारा ये मिश्रण एकदम तैयार है। और हल्की आंच पे हमें इसे इस टाइम पे पकाना है, क्योंकि तेज़ आँच पे पकाएँगे तो ये हमारा जल जाएगा नीचे से। अब अब गैस को कर देंगे बंद, इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। और ये देखिए 10-15 मिनट के बाद में अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो एक बार और उसमें अच्छे से चला दूँगी, जिससे थोड़ा सा भी गर्म हो तो वो ठंडा हो जाए। तो ये लड्डू इतने बढ़िया टेस्टी बन के तैयार होते हैं कि आप नवरात्रि में एक बार बना के रखिए और जब भी आपका मन करे आप उसको खाइए। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ये सूखा गोले का बुरादा ले लिया था और यहाँ पे मैंने थोड़े से काट लिए बादाम। और थोड़ा सा मैं ये एक चम्मच ये गोले का बुरादा और ये मिश्रण ले लूँगी और इसमें बादाम में हम इसमें मिला लेंगे। तो चाहे तो आप इस तरह से ही इसमें मिला लें, चाहे इसमें आप थोड़ा सा केसर भी डाल सकती हैं। मैंने यहाँ पे केसर नहीं डाला है, थोड़ा सा मैंने इसमें फूड कलर डाला है आज, बिल्कुल हल्का सा ही फूड कलर डाला है और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा कि जब हम अपने लड्डू के अंदर इसको भरेंगे तो देखने में भी सुंदर लगेंगे और खाने में तो एकदम लाजवाब हमारे लड्डू बनेंगे ये। और हम अपने लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं तो थोड़ा सा हम ये लड्डू बनाने के लिए जिस तरह से पेड़े बनाते हैं ऐसे हाथ पे ले लेंगे और इसके बीच में थोड़ा सा होल करके जो हमने ये बनाया बादाम का इसमें भर देंगे इसको। यहाँ पे आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। मेरे को इलायची थोड़ी सी कम पसंद है तो मैंने इसमें नहीं डाला है। और इस तरह से हम चारों तरफ से दबाते हुए अच्छे से इसको बंद कर लेंगे और हाथ से इस तरह से जैसे लड्डू एकदम बढ़िया से रोल कर लेंगे, एकदम बढ़िया लड्डू की शेप दे देंगे इसको। और जो हमने गोले का बुरादा रखा उस पर इस तरह से इस पर थोड़ा सा इसको लपेट लेंगे और एकदम देखने में भी सुंदर लगेगा और खाने में तो एकदम लाजवाब हमारे लड्डू बनेंगे ये। तो इस नवरात्रि आप ज़रूर ट्राई करें, एकदम लाजवाब एकदम बढ़िया लड्डू होते हैं ये, एकदम खाने में तो मत पूछिए। मार्केट तो मार्केट के सामने तो एकदम लाजवाब है, मार्केट के लड्डू इतने अच्छे नहीं लगते हैं जितने घर के बने अच्छे लगते हैं। और मिल्क पाउडर डालने से क्या होता है कि इसका स्वाद और भी दुगना हो जाता है। तो आप मिल्क पाउडर डालकर ही बनाएँ क्योंकि इतना बढ़िया लगता है लड्डू, जब आप बनाएँगे तब आपको पता चलेगा। तो प्लीज़ मेरे कहने से एक बार ज़रूर बनाइए और आपने कैसे बनाए मुझे ज़रूर बताइए और मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें और लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। और इस तरह से ही हम अपने सारे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। लड्डू बनाने में भी एकदम इजी हैं, एकदम बन के तैयार हो जाते हैं। और ये देखिए कितने बढ़िया हमारे लड्डू बन के तैयार हुए हैं आज ये। तो आप ज़रूर ट्राई करें और आपने कैसे बनाए मुझे ज़रूर बताएँ। और ये देखिए मैंने सारे लड्डू बना के तैयार कर लिए हैं, एकदम लाजवाब एकदम फ्रेश फ्रेश लड्डू हमारे बन के तैयार हुए हैं। जब आप खाएंगे तो तब कहेंगे कि वाह कितने बढ़िया लड्डू बने हैं। तो आप ज़रूर ट्राई करें, इस नवरात्रि ज़रूर बना के रखें और आपने कैसे बनाए मुझे ज़रूर बताएं। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you so much. और ये देखिए अंदर से कितना बढ़िया लड्डू निकलेगा ये, ये देखिए कितना बढ़िया है। तो मिलते हैं हम नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप इंजॉय करें ये लड्डू। Thank you so much.